कड़ पड़ती देखने रोती हो या तोड़ी दसनी पड़ोती हो क्या वाद है दोस्तों आज हमारे दूसरे गाने की शूटिंग शुरू हो चुकी है जैसा की गाने में आपने सुना के दसमी कलास पड़ना काफी मुश्किल है तो इसी पर अदारित हमने ये गाना एक बनाया है तो काफी मुश्किल होती है वैसे गाने में यहाँ पे लिफ सिंग से शुरू हुआ है मेरे साथ है सिंगर बिंदिया जी जिन्होंने में साथ द्यूर किया है तो सबसे पहले तो लिप सिंग होती है जिसमें काफी मुश्किल भी आती है अपने गाने का पूरे स्टैप्स पूरे मेले पड़ते हैं और पूरा एक्टिंग का भी दियान रखना पड़ता है दोनों सिंगर को पूरे दियान के साथ काफी ज़्यादा मुश्किल होती है लिप सिंग अपनी मेले में तो यहाँ पर हमारा आज गाने की दूसरे गाने के शूटिंग शुरू हो चुकी है हम आपको कंप्लीट दिखाएंगे इसमें बहुत सारा हमारा स्कूल का काफी अच्छे अच्छे जो सीन है इसमें आपको देखने को मिलेंगे तो ब्लॉग आज का काफी ज़्यादा अंट्रस्टीड है दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब तो बनता है हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम आपको इस पर काफी सारे ब्लॉग दिखाते रहेंगे वैसे जम्मू की शान जूटीब चैनल पर तो आपको काफी सारे गाने देखने को हमारे मिलेंगे तो अभी देखिए थोड़ा सा लिप सिंग का एक शोटा सा शौट मिया तेरा प्यार बूलाना हो उल्या मिरा प्याजे हो तेरा मिरा जिज गिजाओ साथ हो ये वाला शौट तो काफी अच्छा है देखिए ये वाला शौट कितना ही मुश्किल से दस बार हमने इसको रपीट करकर के शौट को बनाया है काफी मुश्किल शौट था यहाँ पर देखिए काफी सारे लोग मेहनत करके इस गाने को बना रहे हैं गाना बनाना तो काफी मुश्किल होता है क्यूंकि इसमें कम से कम एक से दो दिन लग जाते हैं एक गाने को शौट करने में और स्टेप बई स्टेप इसको मिलाना पड़ता है वो भी काफी मुश्किल होता है देखिए यहां पे कितना मुश्किल से यह हमने स्टेप प्रिपेर किया काफी बार रिपीट भी करना पड़ा इस स्टेप को बार बार रिपीट करके इस स्टेप को बनाना पड़ा तो यह जो हमारा गाना है जे है दसमी कलास पढ़ना काफी मुश्किल होती है उस पर अधारित ये गाना बनाया है करने पढ़ दी ते करने रूंदी ये थोड़ी दसमी पढ़ दी मतलब कि दसमी कलास ऐसे नहीं पढ़ी जाती है ये लड़का कहता है लड़की को और लड़की जवाब में कहती है कि दसमी कला बास में चड़ गईी हूं। तो यह गौना काफी ही अच्छा है। और यहां पर देखिये आसपास की गृंडिरी तो काुछी है। गाउं मैं अभी मकियों लगी हुई है। ibly अब देख सकते हैं मकईयों का भी काफी जादा ग्रिंडरी है। लेकिन स्टैप करना तो काफी मुश्किल हो रहा है बई कभी वैसे करके खड़े होना पड़ता है कभी वैसे करके बार बार स्टैप को प्रिपेर करना पड़ेगा यहां पर देखिए यह है स्कूल का एक बहुती बड़िया सीन तो काफी अच्छा लगा बच्पन के दिन याद आगे हम लोगों को जैसे कि युनिफार्म डाली तो बच्पन के दिन याद आगे हम लोगों को और यहां जैसे स्कूल के लिए हम लोग जाते थे तो हमें अपने बच्पन के कुछ दिन याद आगे इस गाने को शूट करने में काफी मज़ा आया वैसे यह लोकेशन जो है लाटी की लोकेशन है काफी खूब सूरत सा एरिया है आस पास की गिनेडरी भी काफी अच्छी है और देवदार के हरे बरे द्रक्त आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे यह ड्रीम लैंड स्कूल लाटी का यहाँ पर यह गाना शूट कर रहे हैं हम लोग तो आप देख सकते हैं पूरा काफी अच्छा सीन है अच्छन देखो करने परिंदी थे कनारोंधी हो यह तोडित संधी पढ़ोंधी हो सारे करेफी नो गया बाते हैं क्या वाद? मासी, क्या कर रहे हैं? यहां पे पास का जो एरिया है ना काफी जादा खूबसूरत है और यहां का एक शॉट आप देख सकते हैं यहां का एक शॉट हमारा गाने का यूनिफार्म डालके तो हमें काफी मज़ा आया क्योंकि बच्पन में यूनिफार्म डाला करते थे आज काफी दिनों के बाद हमने यूनिफार्म डाली आई होप आपको यह हमारा ब्लॉग जरूर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा